मित्रों आज के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि 11 दिसंबर 2020 का दिन में सरासी वालों के लिए कैसा बितेगा आने वाले शमय के दोरान आपके जीबन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 11 दिसंबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है एकादसी नक्षत्र है चित्रा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है सुक्र वार आज के दिन सुर्य उदय का समय है सात बजी के तीन मिनट में सुर्य अस्त का समय है पंच बजी के पचीस मिनट में रितू है हे मन्त आज का दिन काल है दस घंटे 21 मिनट 11 सेकेंड का महिना है मार्ग सिर्ष आज के दिन सुभ समय शुरू होता है ग्यारह बजी के पचास मिनट एम से बारह बजी के तीस मिनट पी एम तक अशुभ काल शुरू होता है ग्यारह बजी के आठ मिनट एम से ग्यारह बजी के तीस मिनट एम तक दिसा सूल है पश्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले शमय का अनोखा टोट का भग्यसाली रंग और भग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियो के नीचे जै माकाली कमेंट कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें मित्रों आने वाले समय के दौरान अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से आपका समय सामान से बहुत जियादा नीचे है आने वाले समय के दौरान किसी छोटी मोटी बात को लेकर आपके प्रेमी या आपके प्रेमी का के साथ आपका नोक जोक होगा आपका बहस होगा इस नोक जोक के कारण आने वाले समय के दौरान आपका प्रेम संबंध थोड़ा बहुत खराब होगा लेकिन इन चीजों से आप को बचना होगा मित्रों आने वाले समय के दौरान अगर आपके घर पड़िबाड की बात करें तो घर पड़िबाड के दृष्टी कौन से आपका समय बहुत जियादा बिहतर और सांदार होगा मित्रों आने वाले समय के दौरान आपके घर का माहौल आपके घर का वाता बरन बहुत जियादा बिहतर और सांदार होगा आने वाले समय के दौरान आपके घर बालों का साथ आपके घर बालों का सपोर्ट आपको बहुत जियादा मिलेगा लेकिन अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के द्रिष्टी कोन से आपका शमय सामाने रहेगा न जियादा बिहतर न जियादा खराब दोस्तों आने वाले शमय के दौरान अपने फिजूल खर्ची पे अपने फालतू के खर्चों पे आपको ध्यान देना होगा आपको कंट्रोल करना होगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान अगर आप अपने फिजूल खर्ची पे ध्यान नहीं देते हैं कंट्रोल नहीं करते हैं तो आने वाले शमय के दौरान आपके धन संपती के मामलों में पड़ेशानी का शामना आपको बहुत जियादा करना होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले शमय के दौरान आपके लिए अनोखा टोटका भग्यसाली रंग और भग्यसाली अंक क्या है दोस्तों आने वाले शमय के दौरान आपके लिए भग्यसाली रंग है काला और नीला दोस्तों आने वाले शमय के दौरान आपके लिए भग्यसाली अंक है दो यनी की टू मित्रों आने वाले शमय के दौरान अपने समय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए आपको मचलियों को आटे की गोलियां खिलानी होगी अगर आप ऐसा करते हैं इस टोटके को अगर आप आज माते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत जयादा बिछतर और सांदर होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चेनल को सब्सक्रैम कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से अर कर दें धन्यवाद